दोस्तों ये तो बात हम सभी जानते हैं कि अंतरास्टी हवाय यात्रा के नियम है कि साथ मैने से अधिक गर्बवती मैला को यात्रा की अनुमती नहीं होती है लेकिन हम यह भी जानते हैं कि दुनिया में कई बार इस तरह की घटनाएं भी हो चुकी है जबकि हवा में उड़ती हुई फ्लाइट के अंदर सपलता पुर्वक डिलेवरी कराई गई है हाला कि सवाल यह है कि जब एक बच्चे का जन्म फ्लाइट में होई गया है तो उसे किस देश की नागरिकता दी जानी चाहिए जिस देश में उसने उड़ान भरी थी या फिर जिस देश में उसके फ्लाइट लैंड करने वाली है इसके बारे में जानेंगे पूरे डिटेल्स में वीडियो के आगे में क्योंकि दुनिया की ज्यादातर देशों में इस तरह जन्मा लेने वाले शिशू के लिए नागरिकता का कोई भी नियम नहीं है सोईकते रज्य अमेरिका में इसके लिए नियम बनाए कोई भी शिशू जो अमेरिका की जमिन पर है या फिर आस्मान पर पैदा हुआ है तो उसे अमेरिका का नागरिक माना जाता है उसे अमेरिका में मिट्टी का अधिकार प्रप्त होता है जो कि अमेरिका की नागरिकता का प्रमान है अमेरिका में फ्लाइट में जन्म लेने वाले बच्चों का जन्म प्रमान पतर बनाया जाता है जिसमें सपस्ट रूप से कलवाले थे हैं जिस तरह ज़्यादा तर देशों में किया जाता है लेकिन फिर भी एक प्रॉब्लम है जो आर्टक सौल नहीं हो भाई है वह यह है कि आखिर हवाई जहाज में जन्म लेने वाले बच्चों की जन्म कुंडली को कैसे बनवाय जाएगा तो दोस्तों वीडियो क स्टुडियो में कुछ ऐसे इंटरेस्टीन ट्रॉपिक के साथ तब तक लिए थैंक्स फूर वाचिंग गुडबाय एंड टेक क्यार